Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो आप सभी के लिए अभी जो मैं रीडिंग करने वाली हूँ टॉपिक है आपकी कौन सी इच्छा पूरी होने वाली है बहुत जल्द। क्या चेंजेस, क्या विशेस आपकी पूरी हो सकती है, क्या आपकी लाइफ में आ रहा है, तो जो भी आएगा रीडिंग में मैं आपको बताऊंगी। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है आप लोगों के लिए। कौन सी इच्छा है जो आपकी पूरी होने वाली है बहुत जल्द, आपके career में या आपकी लव लाइफ में, या कोई दूसरी इच्छा है आपकी इन दोनों एरिया से छोड़कर। क्या है आपका ड्रीम, क्या है आपकी इच्छा जो बहुत जल्द पूरी होने वाली है। तो देख लेते हैं रीडिंग में क्या आता है। रीडिंग को शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं आप लोगों को बता दूं, ये general reading है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. अगर रीडिंग आपके साथ पूरी रेजोनेट हो जाती है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज जो पार्ट आपके साथ रेजोनेट हो आप उसको रखना, बाकी को इग्नोर कर देना। और ये रीडिंग timeless है तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचो आराम से देखिए आप, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। और मैंने अपने पेंटिंग के चैनल पर एक और वीडियो अपलोड किया है, अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिला तो मैंने कम्युनिटी टैब में लिंक आप आप लोगों के साथ शेयर करा है, आप वहाँ पर चेक कर कर देख सकते हैं वीडियो न्यू पेंटिंग का। मैंने राधा कृष्ण की पेंटिंग बनाई है, आप चेक कर लेना जिनका भी मन हो। चलिए अब स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आप लोगों के लिए क्या आता है। सेवन ऑफ सोर्ड्स। गाइस, आपकी इच्छा पूरी होगी, इस पर तो मैं रीडिंग कर ही रही हूँ, लेकिन कैसे पूरी होगी मैं ये भी आपको बताऊंगी, आपके जो भी सिचुएशन है अभी उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या कर रहे हो, किस सिचुएशन में हो और क्या करने से आपकी इच्छा पूरी होगी, ठीक है, इसके लिए guidance मैं आपको यहाँ दूंगी। जैसे कि कार्ड्स आपके सामने हैं, अभी एक भी कार्ड ऐसा नहीं दिख रहा जो अच्छा हो, इसका मतलब है कि आपकी कंडीशन राइट now तो ठीक नहीं है। आप अकेले में रो भी रहे होगे, आप थोड़े से परेशान हो, आप अभी की जो सिचुएशन है वो टोटली आपके आउट ऑफ कंट्रोल है और आप कुछ नहीं कर पा रहे हो। आपकी लव लाइफ के लिए मैं बात कर रही हूँ यहाँ पर, career के लिए नहीं बात कर रही हूँ अभी। आपकी love life guys totally stuck है, आप एक पर्सन पे स्टक हो गए हो। हो सकता है अभी थर्ड पार्टी सिचुएशन है, हो सकता है ये पर्सन अभी आपको आपके पास आने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं कर रहे हैं। और यस, मुझे थर्ड पार्टी तो यहाँ पर क्लियर दिख दिख रही है with the devil and the three of swords card. तो यस, यहाँ पर थर्ड पार्टी सिचुएशन है। अब देखो, कुछ के लिए थर्ड पार्टी अगर कोई और पर्सन नहीं है तो ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट लोगों के लिए वर्क हो सकता है, फैमिली हो सकती है, वरना तो मुझे कोई और पर्सन ही दिख रहा है। ठीक है, थर्ड पार्टी है, आप पैनिक भी हो रहे हो, आप परेशान हो रहे हो, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये focus करना है। देखो, अगर आप एक ट्विन फ्लेम या डिवाइन कनेक्शन में अगर हो, सोलमेट कनेक्शन में हो, तो यहाँ पर छोटी सी टिप है आपके लिए, आपको नेगेटिव फील नहीं करना, क्योंकि जहाँ पर ये वाले कनेक्शन होते हैं, डिवाइन कनेक्शन होते हैं, वहाँ स्ट्रेंथ की कमी नहीं होती है। ठीक है, स्ट्रेंथ की कमी कभी मिलेगी ही नहीं, कभी भी नहीं मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल शिव शक्ति का ले लो, माँ पार्वती की जो स्ट्रेंथ थी लॉर्ड शिवा को पाने की, वो कभी कम नहीं हुई। उन्होंने बहुत तपस्या, बहुत हार्डशिप्स देखी हैं अपनी लाइफ में शिव जी को पाने के लिए। ठीक है, तो अगर आप एक डिवाइन कनेक्शन में हो तो आपकी स्ट्रेंथ कभी नहीं कम होगी, आपका विश्वास कभी कम नहीं होगा इस कनेक्शन पर से, चाहे सिचुएशन कुछ भी हो, कैसी भी हो। ठीक है, वो आ, ये चीज़ें बिल्कुल भी मैटर नहीं करती। यहाँ पर आपके लिए जो टिप है वो ये है, इस डिले को कम करने के लिए जो कर सकते हो वो करो। जितना ज़्यादा हार्ड वर्क कर सकते हो करो, जितनी ज़्यादा स्पीड में काम कर सकते हो करो। ठीक है, लेकिन अपना खुद का ख्याल रखते हुए आपको काम करना है, आपको इस डिले से दूर भागना है। कैसे भागोगे? इसे ख़त्म कर कर ही भागोगे गाइस। इस, इस, इससे बचने का कोई तरीका नहीं है। इसके साथ आपको डील करना है, इस डिले को ख़त्म करना है, आगे बढ़ना है। अगर आप चाहते हैं कि ये यही अगर आपके विषय के आपके पार्टनर के साथ आपका यूनियन हो जाए, तो आपको ये डिले ख़त्म करने के लिए हार्डवर्क करना पड़ेगा, स्पीड बढ़ानी पड़ेगी अपने काम में, ये करना पड़ेगा आपको। और अगर आप डिवाइन कनेक्शन में नहीं हैं, ठीक है, तो भी सारी टेंशन वरीज से जो जिस भी पार्टनर के लिए आप पूछ रहे हो, टेंशन वरीज सब भुलाकर अपने काम में, अपने बिजनेस में, अपनी जॉब में, अपनी स्टडी में आपको इन्वॉल्व होना पड़ेगा, क्योंकि सिचुएशन अभी ठीक आपकी दिख दिख ही नहीं रही है किसी भी हालत में। ये पर्सन ने आपका दिल तोड़ा हुआ है और अभी तो फ़िलहाल ऐसा भी लग रहा है कि थोड़े गिले शिकवे तो नहीं मैं बोलूँगी डिवाइन के साथ गिले शिकवे नहीं है, लेकिन उनके सामने बैठकर बहुत बातें कर रहे हो, रो रहे हो, परेशान हो रहे हो, ये चीज़ें भी मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ आप लोगों के साथ। तो यहाँ पर अभी अगर इस सिचुएशन से बचना है, इस कंडीशन से बाहर आना है, स्पीड अप, स्पीड ले लो गाइस, स्पीड एकदम बढ़ा दो अपनी कि यस आप अपने इनर वर्क में लग गए हो और जल्दी जल्दी, क्योंकि ना अभी देखो एक ही को डिवाइन फेमिनिन जो होते हैं उन्हें ही इनर वर्क करना पड़ता है, उन्हें ही बहुत कुछ सहन करना पड़ता है। तो अभी आपका टाइम है, सहन कर रहे हो, रिवॉर्ड भी आपको मिलेगा, सब कुछ ठीक हो जाना है। यहाँ पर focus करो, इस डिले से दूर भागने की कोशिश करो। और यहाँ से भागने का तरीका सिर्फ और सिर्फ यही है, हार्ड वर्क, तेजी से काम करना, ठीक है। और मैं देख लेती हूँ आपकी अभी सिचुएशन के बारे में क्या है। कंफ्यूज हो रहे हो आप, हो सकता है career में भी हो रहे हो, कहीं ना कहीं आपका विश्वास तो कहता है आपको सक्सेस मिलेगा, अबंडेंस मिलेगा, कमिटमेंट मिलेगी, सब कुछ होगा। अगर कह रहा है ना विश्वास तो ये सब कुछ होगा। आप focus रखिए अपने इनर वर्क पर, अपने काम पर, अपने बिजनेस पर, अपनी जॉब पर, जो भी काम आप करते हैं। और ऑप्टिमिस्टिक रहिए, पॉजिटिव रहिए, नेगेटिविटी बिल्कुल फील करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप चलिए, एक कार्ड आ गया यहाँ पर। अच्छा, आपके पार्टनर आपके साथ बिताया हुआ पल भी याद कर रहे हैं, आपके साथ अटैचमेंट है, आपके साथ पास्ट लाइफ कनेक्शन फील करते हैं। ये पर्सन आपको नहीं भूलेंगे। सिचुएशन अभी थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक है, लेकिन ये सॉल्व हो जाएगी, don't worry, okay. और ये पर्सन खुद आएंगे आपके पास सॉरी बोलने। अभी आपको क्या करना है, अपने जो भी काम है आपका, चाहे कोई एग्जाम है, चाहे कोई इंटरव्यू है, चाहे अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, चाहे किसी, किसी भी, अ, नौकरी के लिए आप बहुत ज़्यादा प्रिपेयर कर रहे हो खुद को, तो करते रहो, ठीक है। और अपनी स्पीड बढ़ा दो, चाहे आप इमी-, इमिग्रेशन प्रोसेस में हो, किसी भी चीज़ में हो आप, चाहे कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हो, प्रॉपर्टी के केस में इन्वॉल्व हो, जो भी कर रहे हो, थोड़ा सा अब आपको देखना है, मैनेज करना है, चीज़ों को कंट्रोल करना है, ताकि आपका यूनियन पास आ जाए। और मुझे तो यही लग रहा है गाइस, जो मुझे ये कार्ड्स दिख रहे हैं ना, मुझे लगता है कि आपको आपके पार्टनर के साथ यूनियन चाहिए, आपको आपकी लाइफ में खुशियाँ चाहिए, आपको आपकी लाइफ में पार्टनर का साथ चाहिए। यहाँ पे सारे कार्ड्स मुझे सिर्फ और सिर्फ यही बता रहे हैं। इवन यहाँ टेन ऑफ पेंटिकल्स भी जो है, ये कार्ड भी मुझे यही बता रहा है कि आपका विश्वास है कि आपको आपके पार्टनर कमिटमेंट देंगे, आपका विश्वास है कि आपकी लाइफ में सक्सेस आएगी, ये विक-, विक्ट्री आएगी। अभी आप कन-, कंफ्यूज हैं, लेकिन आपको विश्वास है कि आपके पार्टनर आपके साथ कनेक्टेड है, वो आपको फील कर सकते हैं, आप उन्हें फील कर सकते हो। ये चीज़ें यहाँ पर क्लियर मुझे दिख रही हैं, ठीक है। तो अगर ये सिचुएशन आपकी है तो अब देख लेते हैं क्या अब आगे होने वाला है, कौन सी आपकी इच्छा पूरी होने वाली है, क्या होने वाला है बेसिकली, ठीक है, ये देख लेते हैं।
आपकी लाइफ में देखो एक तो बैलेंस आएगा, विश्वास आपका बढ़ जाएगा, ये चीज़ आ रही है। आप बहुत तेज, यस चलो यही कार्ड चाहिए था मुझे और आ गया ये कार्ड। यस, आप बहुत स्पीड में काम करने वाले हो, ठीक है। आपकी थिंकिंग पॉजिटिव है, आप आगे बढ़ने के लिए रेडी हो, आप किसी भी चैलेंज ऑब्स्टिकल से घबरा नहीं रहे हो और आप बिल्कुल आगे बढ़ रहे हो। सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है आपका। शायद आज के दिन आपने भगवान से ताकत, हिम्मत ही मांगी है ब्लेसिंग्स में, वो आपको देंगे। जो अकेले में बैठ के रो रहे हो, परेशान हो रहे हो, ये चीज़ें ख़त्म हो जाएगी आपकी लाइफ में। विक्टिम, चलो ये कार्ड लेते हैं। Insecurity, abundance, isolation, bitter sweet, balance. Yes, देखिए अभी मैं आपको बताती हूँ, मुझे जो वाइब्स यहाँ से आ रही है, ये विंटर सीजन निकलने के बाद, जो विंटर सीजन अब आएगा तब आपकी इच्छा पूरी होएगी। इतना टाइम लगेगा आपको, क्योंकि अभी आप, मैं क्या देख पा रही हूँ गाइस, अभी तक आप बहुत सही रिदम में आगे बढ़ रहे थे, बहुत सही सब कुछ चल रहा था आपकी लाइफ में, आप बहुत ज़्यादा, आप, आपके अंदर कॉन्फिडेंस था, आपको पता था कि इस कनेक्शन का जो भी रिजल्ट है वो पॉजिटिव ही होगा, अच्छा होगा, फेवर में होगा। लेकिन मुझे क्या लग रहा है दो तीन दिन से या आज ही आपको कुछ ट्रिगर्स मिले हैं, ठीक है, कुछ ट्रिगर्स, ट्रिगर्स आपको मिले हैं जिसकी वजह से आप थोड़ा सा, अम, आपका बैलेंस बिगड़ा है लाइफ में। और आप अभी अकेले में मुझे रोते हुए भी काफ़ी दिखे हो। आप ऐसा लग रहा है जैसे आप अपने पार्टनर से एक बैक कर रहे हो कि प्लीज़ मुझे छोड़ना मत, प्लीज़ मुझे एक्सेप्ट कर लो, प्लीज़ आप ऐसा कभी मत करना, वरना तो जैसे सपोज that कुछ भी हो सकता है, लाइक अगर वो आपको ब्लॉक करने वाले हैं, इस, इस, इस बात का डर है आपको, या फिर वो आपको अनफ्रेंड करने वाले हैं किसी भी अकाउंट से अपने, तो आपको डर है और आप बोल रहे हो, आप जैसे आप एक बैक कर रहे हो कि प्लीज़ नहीं, ऐसा कभी मत करना, ठीक है। इस तरह की वाइब्स मुझे यहाँ पर दिख रही है। लेकिन मैं आपको बता देती हूँ, अभी आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनने की ज़रूरत है। एक नए, नया, नया ट्रिगर आपको मिला है आपकी लाइफ में। इस ट्रिगर के साथ गाइज आपको विक्टिम नहीं बनना, बिल्कुल भी नहीं बनना है। आपको स्ट्रांग रहना है, ब्रेव रहना है। इस नए ट्रिगर के साथ आपको डील करना है, आगे बढ़ना है। इस ट्रिगर ने आपको काफ़ी ज़्यादा इनसिक्योरिटी दी है अभी राइट now, ठीक है। तो ये इनसिक्योरिटी आपको निकालनी पड़ेगी। तभी यहाँ पर भी डेविल का कार्ड था और देखो यहाँ पर भी डेविल है। कुछ इनसिक्योरिटीज बन गई है आपके माइंड में, आपके हार्ट में। लेकिन अगर आपका विश्वास बहुत ज़्यादा पक्का हो जाए, तो इस विश्वास को कोई तोड़ेगा नहीं गाइस, ठीक है। अबंडेंस मिलना है, मिलेगा। अभी आप, मैं आपको बता रही हूँ, आपको विंटर्स के बाद ही, ठीक है, विंटर्स के बाद ही आपको कुछ, आपकी कोई विश पूरी हो सकती है। इस टाइम तक अपने इनर वर्क में स्पीड बढ़ा दो, ठीक है। अपने, आपके जो भी टारगेट्स हैं उनको अचीव करने की कोशिश करो। तब तक आपको एक आइसोलेशन फेज में रखा जाएगा, ठीक है। मतलब आपको किसी से बात नहीं करनी, मतलब बात ऐसा नहीं है कि नहीं करनी, बात तो आप करोगे, लेकिन ज़्यादा बात करके टाइम स्पेंड। आइसोलेशन फेज क्या होता है कि आप, आप अकेले हो, अपने काम में बिजी हो, ठीक है, आपको किसी से कोई मतलब नहीं है आपके लिए, क्योंकि यही मेन है आपके लिए। अभी आपका इनर वर्क मेन है, आपको ये काम करने हैं। जितना मैक्सिमम आप कोशिश कर सकते हो आप करो इस आइसोलेशन फेज में, ठीक है। अपनी लाइफ को बैलेंस करने की कोशिश करो, कॉन्फिडेंस लेकर आओ, अबंडेंस आपके पास आएगा और आपकी ये विश भी पूरी हो जाएगी विंटर्स के बाद। विंटर्स के बाद ही होगी गाइस, अभी तो कोई भी पॉसिबिलिटीज़ मुझे दिख नहीं रही है, क्योंकि अभी आपको एक नया ट्रिगर मिला है, ठीक है, जिसने आपकी लाइफ में इनसिक्योरिटी भी बढ़ा दी है और आप रोए भी हैं आज के दिन, ठीक है। तो इसीलिए ना अब आपको रोने में टाइम वेस्ट नहीं करना, मैनिफेस्ट करने में टाइम लगाना है अपना, ठीक है। मैनिफेस्ट करो, एफर्मेशंस बोलते रहो, अपने काम के रिदम को बहुत ज़्यादा फास्ट कर दो और फिर देखना कि आपका ये हार्ड वर्क हंड्रेड परसेंट पूरा होगा और आपकी विश भी पूरी होगी। ये जो भी डिले है आपको इसे ख़त्म करने के लिए जो आप कर सकते हो आपको करना पड़ेगा, तभी ये विक्ट्री आपके पास आएगी, ये कमिटमेंट आपके पास आएगी और ये अबंडेंस आपके पास आएगा, ठीक है, तभी आएगा। इसीलिए होप मत खो अपनी, होप लगाओ, बिल्कुल लगाओ, डिवाइन से मांगते रहो जो आप मांग रहे हो। अगर आपको लगता है कि आपका हक बनता है ये चीज़ मांगने का, मांगिए, लेकिन आप भी अपने एफर्ट्स डबल कर दीजिए, ठीक है। अब गाइज आपको ज़्यादा वर्क करने का टाइम आ गया है, मैं ऐसा ही यहाँ पर देख पा रही हूँ। करना पड़ेगा गाइज आपको, अगर आप चाहते हो इस कनेक्शन में आगे बढ़ना। आज से ही अपना काम करना शुरू कर दो अच्छे से। ओके, ये वाला कार्ड है, time to move on, follow the path destined for you, move on, don't stop और look back, the desire change will come. आपको डिवाइन मूव ऑन करने के लिए कह रहे हैं अभी तो फिलहाल, बताती हूँ मैं। वाओ, अबंडेंस का कार्ड आ गया हमारे पास two times. Follow the rhythm, okay, and patience, ठीक है।
Sorry guys for the noise. चलिए आ, मैं बताती हूँ आपको आपके लिए क्या guidance आई है अभी। देखिए, आपको मूव ऑन करना पड़ेगा। Follow the path desired for, sorry, follow the path destined for you. आपका ना एक पाथ है, आपके लिए डिवाइन ने एक पाथ डिज़ाइन किया हुआ है, ठीक है। वही आपकी वही आपका डेस्टाइन पाथ है, उसे ही आपको फॉलो करना है, इसको छोड़ना नहीं है। मूव ऑन नहीं, यहाँ पर मूव ऑन करने के लिए ये नहीं कह रही है बिल्कुल ही इस कनेक्शन से, इस पर्पस से आप मूव ऑन कर लो। आप किसी भी तरह की नेगेटिविटी से जो भी आपके अंदर आ रही है उससे आपको मूव ऑन करने के लिए बोल रहे हैं। टाइम टू मूव ऑन। बिल्कुल भी ये इनसिक्योरिटीज़ अगर आ रही हैं, ये कुछ भी अगर आपको लग रहा है कि आप विक्टिम बन रहे हैं या अननेसेसरी आपके साथ हमेशा बुरा ही हो रहा है, इन सारी थॉट्स के साथ आपको मूव ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। और आपको बिल्कुल भी पीछे मुड़कर नहीं देखना है। The desire change will come. जो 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 डिज़ायर चेंज आप चाहते हैं वो बिल्कुल आएगा आपकी लाइफ में, ठीक है। इसीलिए टेंशन बिल्कुल भी मत लो। और फिर यहाँ पर है follow the rhythm, allow the allow all the things to take their rightful position on their own so that they can together produce the same effect. Do not जज anything but flow with the tide. Yes, देखिए आपको इस टाइम ना, इस टाइम गाइज आपको यही करना है कि आपको अलाउ करना है कि सभी जो भी चीज़ें हैं वो बैलेंस हो जाए, अपनी सही पोजीशन में आ जाए, अपने आप ही आएगी, नेचुरल होगा ये जो भी चीज़ें होगी। तो इसलिए आपको रिदम फॉलो करनी पड़ेगी। यहाँ पे सेरेंडिपिटी की वाइब्स भी मुझे आ रही है, तो आपको कुछ चीज़ें नसीब पर छोड़कर लाइफ में आगे बढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और देखो पेश यहाँ पर आपके लिए अबंडेंस एट दी एंड आपको मिलेगी। मैंने आपको विंटर्स एंड तक बताया है कि चेंजेस आएंगे आपकी लाइफ में, अबंडेंस आपको मिलेगी। थोड़ा सा आप पेशेंस रखिए और इस पेशेंस के रहते रहते आप काम अपना पूरी स्पीड में कीजिए, ओके। तो आपकी एक जो भी ये जो आपकी जो इच्छा है कि आपका यूनियन हो जाए, ये हंड्रेड परसेंट होगा, okay guys. This is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।